इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Azoran 75 Tablet इम्यूनोसप्रेसेंट नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसे ट्रांसप्लांट के बाद आपके शरीर द्वारा अंगों, यानी कि जैसे कि किडनी, दिल या लिवर को अस्वीकार करने से रोकने के लिए अन्य दवाओं के साथ इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल रूमेटाइड आर्थराइटिस के इलाज में भी किया जाता है। Azoran 75 Tablet आपके शरीर के इम्यून सिस्टम को कमज़ोर करके काम करता है ताकि यह नए अंग पर अटैक न करे। ली जाने वाली दवा की मात्रा और आपको कितनी बार इसे लेने की ज़रूरत होगी इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका ट्रांसप्लांट किस प्रकार का है। इसके लिए अपने डॉक्टर के निर्देशों का पालन करें। आपको इसे खाने के साथ लेना चाहिए। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए दवा को नियमित रूप से लें और अगर आप अच्छा महसूस करते हैं तो भी लें। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आप अपने प्रत्यारोपित अंग को अस्वीकार करने की संभावना बढ़ा देते हैं। इसके कई संभावित साइड इफ़ेक्ट हैं। सबसे सामान्य भूख में कमी, मिचली आना और ब्लीडिंग के जोखिम का बढ़ना है, क्योंकि यह इम्यून सिस्टम को दबा देता है, जिससे आप आसानी से इन्फेक्शन की चपेट में सकते हैं। इस वजह से कुछ कैंसर के विकसित होने का जोखिम भी बढ़ गया है। आपको अपने डॉक्टर से उन दुष्प्रभावों के बारे में पूछना चाहिए जिनके लिए तत्काल चिकित्सकीय मदद की ज़रूरत पड़ सकती है। Azoran 75 Tablet जन्म दोष और गर्भपात का कारण बन सकता है, इसलिए यदि आप गर्भवती हैं या गर्भवती होने का प्लान कर रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इसे न लें। अगर आप में इन्फेक्शन का कोई लक्षण हो या अचानक से कहीं चोट जैसी परेशानी हो या ब्लीडिंग हो रही हो तो आपको इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। आपके डॉक्टर को यह भी पता होना चाहिए कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रही हैं, क्योंकि ऐसी कई दवाएं हैं जो इस दवा पर असर कर सकती हैं और इसके काम करने के तरीके को प्रभावित करती हैं। रक्त कोशिकाओं की संख्या में किसी भी परिवर्तन की जांच करने के लिए आपके नियमित टेस्ट होंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।